दोस्तो टू फ्रेंट वोर को लेकर आप हमेशा ही मुझसे ये सवाल करते हैं कि क्या भारे टू फ्रेंट वोर के लिए बिल्कुल रेडी है इस बात का जवाब आपको आज का ये वीडियो देखने के बाद मिल जाएगा तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि किसी भी देश की वायू सेना उस देश की रीड की हड़ी होती है और हमारी वायू सेना में फिलाल फाइटर जेट की स्कौाइडन लगातार गढ़ती जा रही है और जो हमारी वायू सेना फिलाल फाइटर जेट का इस्तमाल करती है वो भी बहुती ज़्यादा पूराने हो चुके हैं और इन फाइटर जेट के लगातार क्रेश के बाद हमारी वाईउ सेना में फाइटर जेट की स्क्वाइडन गढ़ती जा रही है फिलाल हमारी वाईउ सेना पाकिस्ता को तो अच्छे से सबक सिखा सकती है लेकिन इतने कम फाइटर जेट होने की वज़े से फिलाल हम चाइना की वाईउ सेना का मुकाबला नहीं कर पाएंगे क्योंकि फिलाल चाइना के पास भारी संख्या में फाइटर जेट मौजूद हैं और चाइना ने तो 1500 की संख्या में J20 Stealth Fighter Jet को भी बना कर तैयार कर लिया है साथ में चाइना की तरफ से ये टारगेट रखा गया है कि 2030 तक हम 500 की संख्या में J20 Fighter Jet को अपनी सेना में शामिल कर लेंगे लेकिन हम केवल 36 राफेल और 9 सेना के 26 राफेल से तो चाइना का मुकाबला नहीं कर पाएंगे एसे में फिलाल भारत के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है कि भारत जल्द से जल्द MRFA डील को पूरा करे लेकिन अब ये डील भी और ज़्यादा लेट होने वाली है क्योंकि अब इस बात की संभावनाई जताई जा रही है कि ये डील तो 2024 के इलेक्शन के बाद ही साइन की जाएगी और जब ही जाकर हमारे एमका को भी फंडिंग मिलेगी MRFA डील के एप्रूवल के बाद जब जाकर हमारी वायू सेना इतनी बजबूत होगी हम चाइना का आसानी से मुकाबला कर सकेंगे लेकिन इस डील को लेकर अभी भी बहुत से लोगों के मन में ये सवाल है कि भारत इस डील में कौन से फाइटर जैट को लेने वाला है और इस फाइटर जैट को लेने का हमें ये भी फाइदा होगा कि इस फाइटर जैट की मेंटिनेंस कोस्ट हमें कम पड़ेगी वहीं पर राफेल फाइटर जैट अपनी पावर का लोहा भारतिय वायू सेना को कई बार मनुआ भी चुका है और अभी इस बात की उमीद की जा रही है कि 2024 के इलेक्शन खतम होने के बाद 36 राफेल और 26 राफेल के बाद एक बार फिर से 114 फाइटर जैट की MRFA डील को साइन कर लिया जाएगा और राफेल फाइटर जैट के आने से हमारी वायू सेना इतनी मजबूत हो जाएगी कि चाइना के J20 का काफी अराम से मुकाबला कर लेगी राफेल फाइटर जैट की पावर का आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि एक यूद अभ्यास के दोरान राफेल फाइटर जैट ने F-22 रैप्टर को इसाइल लोग कर दिया था राफेल फाइटर जैट के एडवांस होने के पीछे एक रीजन यह भी है कि फ्रांस ने इस फाइटर जैट में जो पूरा पैसा लगाया है उसका 60 परतिशत पैसा इसके रेडार और इलेक्ट्रोनिक कंपोनेंट में लगाया है इसलिए ही यह फाइटर जैट हमारी वायू सेना की पहली पसंद बना हुआ है और राफेल फाइटर जैट के आने के बाद हमारी वायू सेना इतनी कैपेबल हो जाएगी कि हम टू फ्रेंट वोर के लिए पूरी तरीके से तयार होंगे आपको क्या लगता है कि MRFA डील में हमें F-15 EX लेना चाहिए या फिर राफेल फाइटर जैट लेना चाहिए इस बात का अंचर आप केमेंट बोक्स में दे सकते हैं ठेंक्स पोर वोचिंग दिस वीडियो, हैव गूड डे